और भाई Redmi Note 7 Pro को Android 10 की अपडेट मिल गई हाँ भाई मुझे पता चला और नेविगेशन बार भी मिल गई हाँ भाई और तुझे क्या हुआ तेरा क्यों मुझ गिरा हुआ है भाई मेरी तो आकर गाये भी हो गई तो दोस्तो स्वागत है आपका हमारी एक नई वीडियो में तो यह थोड़ा सा मजा किया है प्लीज बुरा मत मानियेगा और यह आप सभी ने कल कमाल कर दिया कल आपने हमारी तीनो ही वीडियो को यह बहुत सपोर्ट किया तो यह बहुत बहुत शुक्रिया तो दोस्तों आप सभी के बहुत सारे कॉमेंट आ रहे थे Redmi Note 7 Pro को लेकर क्योंकि यार यस्तरड़े जो है वो अपडेट रोल आउट की गई थी MIUI 11.0.2.0 की एक स्टेबल रोम की अपडेट जिसमें आपको Android 10 and Navigation बार भी देखने को मिलती है अगर आप Alpha का जो सिस्टम लॉंचर यूज करते हैं तो यार बहुत सारे कॉमेंट आए कि आपको अपडेट मिल गई पर यार उसके बार इतने सारे कॉमेंट मुझे देखने को मिले कि यार अपडेट जो है यार मैं तो कोशिश करता हूँ जब भी अपडेट आए उसी टाइम यार आपको मेरी कम्यूटी पोस्ट पे यार वीडियो बना कर बता देता हूँ कि यार अपडेट आ गई है क्योंकि यार शोमी का ऐसा ही चलता रहता है अपडेट आती है विदिन 5-10 मिनिट या 30 मिनिट में जो है वो अपडेट रोल बैक कर दी जाती है तो यार अगर हम बात करें कि आपको यार अपडेट कब मिलेगी तो यहाँ पर उमीद जो न्यूस है वो यही है कि इसी हफते सरी इसी मंत के end तक जो है वो आपको Android 10 का फुल रोल आउट इंडिया में देखने को मिलेगा तो दोस्तो अगर हम यहाँ पर बात करें MIUI 12 की तो यार MIUI 12 तो तभी आएगी अगर Android 10 का फुल रोल आउट हो जाएगा तो दोस्तो यहाँ पर जो MIUI 12 है वो इंडिया में जो है वो बेटा टेस्टिंग में चल रही है अभी मैंने इसे अपडेट किया हुआ था इसमें काफी सारे बग्स पाए गए है यहार ऐसा नहीं है कि बग्स नहीं है पर यहार उन्हें जो है सोट आउट किया जा रहा है त तो यहार अभी जो है वो थोड़ा सा टाइम लगने वाला है क्योंकि चाइना में अभी अभी देखने को मिली है तो इंडिया में विदिन 10-15 डेज जो है हमें रेड्मी नोट 7 प्रो में MIUI 12 देखने को मिलेगी वो भी यह पार्शल अपडेट आएगी तो यहां पर सभी य यह सारी इंफोर्मेशन थी यहां पर रेड्मी नोट 7 प्रो के बारे में तो यह राज के लिए वस इतना ही है